चलता है एक भी मैंने चाहे वो Instagram हो चाहे वो Facebook हो चाहे Facebook page हो कहीं भी मैंने अपने लिए negative चीजें नहीं आप लोगों के comments के जरिये देखा है तो उसके लिए thankful हूँ Thank you so much for loving me and Atin जी, thank you क्या हालचाल है और क्या हो रहा है ये सुची हालचाल तो बढ़िया है फिलाल shooting पे आई हूँ और काफी समय बाद काम करने के लिए आई हूँ एक अर्सा हूँ but I'm so happy that I'm walking and I'm shooting here Banti Kumar I pray to God Anugra Ji, thank you so much Vikas Ji, कौन सा गाना आप पहले से different दिख रही Amit Kumar Ji, actually different दिख रही हूँ because मैंने look change किया इस फिल्म के लिए हर फिल्म में एक ही लुक रहेगा तो आप लोग कैसे अंटर्टेन होगे आप लोगों के लिए भी बोरिंग हो जाएगा So that's why Hello Ma'am, good to see you I'm from Nepal Nabal Ji, thank you so much Anyway, we hope one day will come you become Thank you so much Kumar Anuji Thank you, thank you, thank you Prashant Chaube Thank you Wish you all the very best Thank you so much Murali Ji मैं इस वक्त मिर्जापूर में शूट कर रही हूँ जो की विंद्याचल के पास है या मिर्जापूर में ही विंद्याचल है ना यह हम लोग कहां पे हैं मिर्जापूर में विंद्याचल है Shankar Hello Ma'am बहुत बढ़िया, आप लोग कैसे हो Akshara Ji Rahul Ji, thank you Please come live continuously Yes, yes, yes I will come एक दू दिन में जब भी वक्त मिले मैं regular live आउंगी आप सबो के लिए समय नहीं मिल पाता I'm really very sorry for that but I'll come Anup Ji Okay सुना देती हूं जिस पगले को दिल से चाहा ना जाने क्यों मोल लिया इस बच्चे दिल को बेदर दी ने दो टुकडों में तोर दिया खुद को लुटाई बैठे थे जिसके में जाज पर मरते थे सच में उसके हर अंदाज पर हम को ठुकरा करके उसने गैर उसे रिष्टा जो लिया इस बच्चे दिल को बेदर दी ने दो टुकडों में तोर दिया इंक यू सो मच आप सब ही लोगों को ये गाना अच्छा लगा एंड जितना भी एज़ नौन सिंगर آپ लोगों ने मेरे सारे गानों को आप लोगोंने इतना प्यार दिया है उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया और उम्मीद करूंगी कि आगे भी जितने भी गाने आएंगे मेरे उन सब को आपसंद करें और खुब सारा प्यार और खुब सारा आशरवाद बनाए रखें एंड वैसे भी लोग शर्मा आयोज जी दर इस नथिंग लाइक बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचें यहां पे जहां शूट कर रही हूं वहां रोड पे तो बैठनी सकती हूं तो इ अब इसमें आपको तकलीफ हो रही है तो मैं क्या करूं बताइए थांक यू अनिमेश विकाश रंजन तिवारी जी थांक यू थांक यू संजीव जी जाने दीजे कौन कैसा कर रहा है किसने क्या किया वो मैटर नहीं करता है क्योंकि हम जो भी करेंगे वो सब यहां ही मिलत है चाहे पाप हो चाहे पुर्णे हो इसलिए दूसरे को बोलके क्या फाइदा है सब कुछ इश्वर्ग पे छोड़ना चाहिए जो होगा सब भगवान देखेंगे फर्क क्या रह जाएगा जब मैं और सामने वाला जो किये मेरे साथ अगर वो मैं भी करती हूँ तो हम दोनों में कोई फर्क नहीं रह जाएगा इसलिए खुश रहें सब खुश रहें अपने अपने दुनिया में और क्या कभी ना कभी इंसान जब अकेले होता है जाहे कहीं भी इंसान अकेले बैठता है या कुछ समय कुछ सोच में वैतीत करता है अपना समय तब रियलाइज होता है कि हमने कहीं न कहीं कुछ गलत किया है क्या इसलिए दसंट मैटर अनुगर जी बट कुछ कमेंट करने ही सकती इन सब चीज़ों पर चुप रहने में भलाई बाकी क्या क्या है क्या नहीं है वो सब समय और इश्वर सब को बताएगा थांक यू अनिमेश जी विकास जी थांक यू सो मच फर लाइफ किंग मी या दीदी ये देखो ना बार बार फर्स जा रहा है मुझे तर दो रहा है आप कभी बात नहीं किया ये क्या बेज रहे है पंडित जी थांक यू सो मच अंशिका गुपता जी थांक यू सो मच अब इस चीज का मैं जवाब तो दे नहीं सकती हूँ आप लोगों को काश की मैं ओपनली बहुत सारी चीज़े बोल पाती हलकी नाटक नहीं हो पाता है मुझसे और ना मैं जूट बोल पाती हूँ तो जो यहां रहता हूँ निकल जाता हूँ तो मैं जी वो कभी न कभी निकल ही जाएगा I don't know क्या है क्या नहीं बद ठीक है any which ways हां thank you so much प्रशान निशान जी आप भी हमेशा अच्छे लगते हो आप जैसे इंसान को दिल दुखार मुरली जी यह मैं शूट पे आगई तो मैं आकेले मैं आप लोगों से बात नहीं कर पाऊंगी जाए दे जाए दे लोगता हूँ Hello Good afternoon Good afternoon Well Murugan Thank you so much Puneet Singh Rathoji मेरा लोग कुछ reply नहीं देती आप अभी देखा मिले तुंटुं सिंग जी यह देखिए देखिए यहां शूट पे आ गई हूँ और यह लोग कैसे मैं दिखाती हूँ यह देखिए यह मेरी continuity फोटो ले रहे है सब कोई मेल के परशान करें और यह देखिए हाई मैं लाइव आये भी थी यह है इस फिल्म के हीरो देश जी और यह हमारी पहली फिल्म है आप लोगों को यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी और आप जितना प्यार देते हैं अक्षरा जी को इससे भी ज्यादा दीजिए और हम लोग इस फिल्म को राजा राजकुमार को बहुत कणिया और बहुत पारवारिक फिल्म बना रहे हम लोग सारे टेकनिसियन टीम एंड डिरेक्टर प्रोडूसर हमारे राइटर साब बहुत अच्छे हैं और हम लोग सभी लोग मिलके एक अच्छी फिल्म देने की शुरुवात के बहुत को इसलिए हम लोगों पर आशिरुवात बनाया रखके आपने अप्लिम अप्लिम पार का बढ़े साप